बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today's topic of discussion is personal identification. आज से हम parikh के ऊपर रिवीजन वीडियोस को स्टार्ट करने वाले हैं और मैं कोशिश करूँगा रेगुलरली एक या दो चैप्टर्स को फिनिश करवाता जाऊँ। तो आज की इस वीडियो में हम फोरेंसिक मेडिसिन और पैथोलॉजी को स्टार्ट करने वाले हैं, यानी parikh का पार्ट टू। इस चैप्टर के अंदर या इस सेक्शन के अंदर आपने पर्सनल आइडेंटिफिकेशन या चैप्टर नंबर थ्री को पढ़ना है, चैप्टर नंबर फाइव या मेडिको लीगल ऑटोप्सी को पढ़ना है, चैप्टर नंबर नाइन पोस्टमार्टम आर्टिफैक्ट और चैप्टर नंबर टेन एक्सह्यूमेशन है। ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है इस सेक्शन के। ओके, तो पहले चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है पर्सनल आइडेंटिफिकेशन। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, what is identity and when does the question of identity arise. तो पहले आइडेंटिटी की डेफिनेशन का वो पढ़ लेते हैं। किसी भी पर्सन की इंडिविजुअलिटी को एस्टेब्लिश करना तो उसको आइडेंटिटी बोलते हैं। किसी बंदे की शनाख्त को एस्टेब्लिश करना। अब की आइडेंटिफिकेशन का मतलब है कि उस पर्सन को, चाहे वो लिविंग पर्सन है चाहे वो डेड पर्सन है, उसको रिकॉग्नाइज कर लेना। रिकॉग्निशन या आइडेंटिफिकेशन या, या इंडिविजुअलिटी ये फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर बेस्ड होती है जो उस इंडिविजुअल के लिए पार्टिकुलर होती है। ये कंप्लीट भी हो सकती है, पार्शियल भी हो सकती है। कंप्लीट आइडेंटिफिकेशन का मतलब है कि किसी भी, किसी भी पर्सन की इंडिविजुअलिटी को कंप्लीटली फिक्स कर लेना, कंप्लीटली डिटरमिन कर लेना, कंप्लीट रिकॉग्निशन कर लेना। पार्शियल के अंदर उसके सिर्फ कुछ ही फैक्ट्स का पता चलाना, ओके, लाइक उस, आ, उसके रेस के बारे में इंफॉर्मेशन लेना, सेक्स के बारे में है, एज के बारे में है, स्टेचर के बारे में है। बाकी जो इंफॉर्मेशन है वो अननोन हो, सिर्फ कुछ इन्फॉर्मेशन का पता चलाना तो उसको बोलते हैं पार्शियल आइडेंटिफिकेशन। और कंप्लीट के अंदर सारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन को डिटरमिन कर लेना। अब जो पर्सनल आइडेंटिफिकेशन के जो क्वेश्चंस रेज होते हैं, यानी पर्सनल आइडेंटिटी की मेडिको लीगल एस्पेक्ट क्या है, मेडिको लीगल सिग्निफिकेंस क्या है, सिविल केसेस के अंदर हम कब अप्लाई करते हैं आइडेंटिफिकेशन को, ओके, और क्रिमिनल के कौन कौन से केसेस होते हैं, like in the living person, living person के ऊपर सिविल कोर्ट में किन किन केसेस में या किन किन कंडीशन के ऊपर पर्सनल आइडेंटिफिकेशन के क्वेश्चंस रेज हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल इंश्योरेंस है, पेंशन है, इनहेरिटेंस क्लेम्स है, तो इसमें आपने आइडेंटिफिकेशन करनी होती है किसी पार्टिकुलर पर्सन की। मैरिज है, डिस्प्यूटेड सेक्स है, मिसिंग पर्सन होती है, तो ये सिविल केसेस होते हैं। दोबारा बता देता हूँ, मैरिज है, पासपोर्ट है, लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है, इनहेरिटेंस के लिए है, इंश्योरेंस क्लेम है, पेंशन है, मिसिंग पर्सन है या डिस्प्यूटेड सेक्स है, तो इन सिविल केसेस के अंदर आइडेंटिटी को डिटरमिन किया जाता है। इसके बाद है क्रिमिनल कोर्ट या क्रिमिनल केसेस। क्रिमिनल केसेस के अंदर एब्सकॉन्डिंग सोल्जर है, क्रिमिनल है। एब्सकॉन्डिंग सोल्जर को उर्दू में बोलते हैं मफरूर कैदी या मफरूर सिपाही है, या किसी पर्सन के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया है, ज़्यादती का लगाया हुआ है, या किसी के साथ ज़बरदस्ती की है, ओके, मर्डर वगैरह का है, इम्पर्सोनेशन है जिसको हम नकाली कहते हैं, या फिर नकल वाली जो बंदा होता है किसी बंदे दूसरे बंदे का रूप धार लेता है, ओके, या मैटरनिटी हॉस्पिटल के अंदर बेबीज इंटरचेंज हो जाती है, तो ये क्रिमिनल केसेस है। दोबारा बता देता हूँ कि अगर पर्सन एक्यूज्ड है असॉल्ट का, मर्डर का, रेप का, या मैटरनेट, मैटरनल या मैटरनिटी हॉस्पिटल के अंदर न्यू बॉर्न बेबी एक्सचेंज हो गया है, इम्पर्सोनेशन है, एब्सकॉन्डिंग सोल्जर और क्रिमिनल्स है, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट के केस में भी हम पर्सनल आइडेंटिफिकेशन के क्वेश्चन को रेज करते हैं, आइडेंटिटी को डिटरमिन करते हैं। होमिसाइडल केसेस होते हैं, इसमें भी हम आइडेंटिटी को देखते होते हैं, ओके।
अब ये तो हो जाएगा लिविंग। अब डेड पर्सन के अंदर या डेड बॉडी के अंदर इस केस में आइडेंटिफिकेशन क्यों ज़रूरी है, किन किन कंडीशन के अंदर। फॉर एग्जांपल अगर आग लग जाती है और कोई बंदा जल के खाक हो जाता है या फिर कोई डेड बॉडी मिलती है, ठीक है, फायर फायर आर्म की कोई इंजरी हो गई है या आग के अंदर कोई डेड बॉडी जल गई है, उसकी आइडेंटिफिकेशन करनी होती है, एक्सप्लोजन धमाका हो गया है, एक्सीडेंट वगैरह हो गया है, ओके, या फिर कभी आपको अननाउन डेड बॉडी मिलती है रोड के ऊपर, खेतों के अंदर या रेलवे कंपार्टमेंट के अंदर या पानी के अंदर, तो इस केस में भी आइडेंटिफिकेशन करनी होती है। लेकिन ऊपर वाली हेडिंग थी लिविंग पर्सन के अंदर, अब ये है डेड पर्सन वाले केसेस के अंदर, ठीक हो गया। या डिकम्पोज बॉडी है, म्यूटिलेटेड बॉडी है, या आपको कोई स्केलेटल रिमेन्स मिले है, ये पता चलाना कि स्केलेटल रिमेन किस बंदे के है, ओके, तो इन केसेस के अंदर आइडेंटिफिकेशन की जाती है। जो एक्यूरेट आइडेंटिफिकेशन होती है ये कॉर्पस कॉर्पस डिलिक्टाई इसको स्टैब्लिश करने के लिए इंपॉर्टेंट होती है। कॉर्पस डिलिक्टाई का मतलब क्या है? The body of offence, sorry body of offence, यानी जो असल में किस टाइप का जुर्म हुआ है। ऑफेंस को क्या कहते हैं? क्राइम बोलते हैं, जुर्म बोलते हैं, ओके। और होमिसाइड के केस में ये चेक करना कि उसकी पॉजिटिव आइडेंटिफिकेशन क्या है, उसका डेथ का प्रूफ क्या है by criminal act of assault, sorry criminal act of accused. एक मरतबा आइडेंटिफिकेशन हो जाए तो फिर हम सर्कमस्टांशियल एविडेंस को यूज़ करते हुए मर्डर के ट्रायल को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, ओके। अब तक हमने क्या पढ़ लिया, आइडेंटिफिकेशन की डेफिनेशन को देख लिया, आइडेंटिफिकेशन की हमने देख लिया टाइप्स क्या होती है, किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है, लिविंग पर्सन और डेड पर्सन में किन किन केसेस के अंदर आपने आइडेंटिफिकेशन करनी है, ओके। कॉर्पस डिलेक्टाई का क्या मतलब होता है, ओके। फिर अब हमने देखना है कि वो कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो आप यूज़ करते हो किसी भी बंदे की आइडेंटिटी को स्टैब्लिश करने में। तो नंबर वन पॉइंट है रेस, ओके। फिर है रिलीजन, सेक्स क्या है, एज क्या है, जनरल डेवलपमेंट क्या है, कॉन्जेनिटल फीचर्स क्या है, लाइक ओके, पर्सनल अपीयरेंस है, एंथ्रोपोमेट्री है, मेजरमेंट्स है, फिंगरप्रिंट्स है, डैक्टाइलोग्राफी है, इंक्लूडिंग पोरोस्कोपी है, पोरोस्कोपी को लोकार्ड्स मेथड बोलते हैं, फुट प्रिंट है, कॉन्जेनिटल मालफॉर्मेशन है, लाइक बर्थ मार्क्स है और मॉल्स होते हैं, ठीक है, ओके। कुछ एक्वायर्ड पेक्युलरिटीज़ होती है, एक्वायर्ड के अंदर ऑक्यूपेशनल मार्क्स है, टैटू मार्क्स है, स्कार है, एक्वायर्ड मैलफॉर्मेशन है लाइक डिफॉर्मिटी है, मिसलिनियस डाटा है, आइडेंटिटी की ऑब्लिट्रेशन है, ओके। ये तो ये वो पॉइंट्स होते हैं जो आप आइडेंटिटी को डिटरमिन करने के लिए इस्तेमाल करते हो। या फिर हम इस तरह भी कह सकते हैं कि होल बॉडी में हम रेस और रिलीजन देखते हैं, रेस है, रिलीजन है, एज है, सेक्स है और जनरल डेवलपमेंट है, ठीक है, और स्टेचर है, ठीक है। इसके अलावा जो बॉडी पार्ट्स होते हैं वहाँ पर आप कंजेनिटल फीचर्स देखते हैं, लाइक पर्सनल अपीयरेंस क्या है, एंथ्रोपोमेट्री क्या है, डैक्टाइलोग्राफी क्या है, पोरोस्कोपी क्या है, लोकार्ड मेथड क्या है, फुट प्रिंट क्या है, चिलोस्कोपी क्या है, कंजेनिटल मालफॉर्मेशन क्या है, ठीक है, ओके। या आप एनाटमी भी दे सकते हो, लाइक प्राइमरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, पैथोलॉजी का भी पता चला सकते हो, लाइक कोई डिजीजेस होते हैं, सिकल सेल एनीमिया हो गया, या जेनेटिक्स से भी आप पता चला सकते हो आइडेंटिफिकेशन का, लाइक ब्लड ग्रुपिंग है, न्यूक्लियर सेक्सिंग है, जिसमें डेविडसन बॉडी, बार बॉडी आ जाता है, ओके।
अब सबसे पहला जो पैरामीटर आ रहा है आइडेंटिफिकेशन का वो है रेस। अब रेस को डिटरमिन किन किन चीज़ों से कर सकते हैं। पहला है क्लॉथ्स, कपड़ों से हम कर सकते हैं, कॉम्प्लेक्शन से है, बालों से कर सकते हैं, हेयर से कर सकते हैं, आईज से कर सकते हैं और लिप्स से कर सकते हैं। इसके अलावा स्केलेटल फैक्टर्स भी होते हैं, लेकिन उसको नेक्स्ट चैप्टर में डिस्क्राइब किया गया है। ओके, अगर हम और इजी कर देते हैं तो हम रेस को डिटरमिन कर सकते हैं जनरल अपीयरेंस की बेस पर। ओके, ठीक है, यानी जनरल अपीयरेंस क्या होती है, रिलीजियस बेसिस की पर भी हम रेस को डिटरमिन कर सकते हैं। स्केलेटल करैक्टरिस्टिक्स क्या होती है, स्केलेटल करैक्टरिस्टिक्स के अंदर आपने सेफलिक इंडेक्स को कभी भी नहीं भूलना। ओके, सेफलिक इंडेक्स क्या होता है, transverse breadth of skull over antero posterior breadth of या लेंथ ऑफ स्कल। जो सेफलिक इंडेक्स होता है एंटीरो पोस्टीरियर लेंथ का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। जो नेग्रो होते हैं उनके अंदर सेफलिक इंडेक्स 70 से लेकर 74.5 होता है, डोलिकोसेफलिक होते हैं, ठीक है। जबकि मंगोलाइट्स में जो सेफलिक इंडेक्स होता है 80 से लेकर 85 होता है, उनको बोलते हैं ब्रैकीसेफलिक। जबकि हम कोकेजॉइड्स में बिलोंग करते हैं, हमारा जो सेफलिक इंडेक्स होता है 75 से लेकर 79.9 होता है, जिसको मिसेटी सेफलिक बोलते हैं, ठीक है। ओके, अब कपड़ों से किस तरह से कर सकते हैं, जो इंडियन ड्रेस होता है क्लासिकल, वो धोती या साड़ी होता है, वो जो वेस्टर्न ड्रेस होता है उससे डिफरेंट होता है। लाइक वेस्ट के अंदर सूट या स्कर्ट का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, इसके बाद है कॉम्प्लेक्शन है, जो नेग्रो की जो स्किन होती है वो डार्क होती है। ओके, यूएसए के अंदर वर्ड यूज़ होता है वो ब्लैक होता है। ओके, इंडियंस की और पाकिस्तानियों की ब्राउन होती है और यूरोपियंस की फेयर होती है, ठीक है। इसके बाद है हेयर, जो इंडियंस और पाकिस्तानी के जो हेयर होते हैं वो ब्लैक होते हैं, लॉन्ग होते हैं और फाइन होती है। चाइना और जापानीज़ के ब्लैक और थिक होते हैं, मोटे होते हैं। नेग्रो के वूली शॉर्ट कर्ली होते हैं। ओके, ठीक है। यूरोपियंस के फेयर, लाइट ब्राउन, रेडिश और ब्लॉन्ड होते हैं। आइज़ को अगर देखें तो जो आइरिस का कलर होता है इंडियंस और यानी एशिया वाला जो टिपिकल होता है वो डार्क और ब्राउन होता है, ब्लैक और ब्राउन। यूरोपियन में ब्लू और ग्रे रंग का आइरिस होता है। नेग्रो के लिप्स रिलेटिवली थिक होते हैं और वो इवर्टेड होते हैं। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, ठीक है। तो कम्प्लेक्शन अगर मैं बताऊँ तो कम्प्लेक्शन क्या होता है, नेग्रो का ब्लैक होता है, कोकेजियंस का फेयर होता है, जबकि मंगोलाइट्स का येलोइश होता है। ओके, अगर हम आइज़ की बात करते हैं तो जो आइज़ का जो आइरिस का कलर होता है, ये जो नेग्रोस का, नेग्रोस का क्या होता है, ब्लैक होता है। कोकेजियंस का डार्क या ब्राउन आयरस हो सकता है, ठीक है। जो मंगोलियंस होता है वो ब्लैक रंग का होता है, ठीक है। अगर हम हेयर की बात करते हैं, हेयर के थोड़े से डिफरेंस आ जाते हैं एग्जाम में। ओके, फॉर एग्जांपल अगर हेयर की जनरल फीचर्स की बात करते हैं तो जो नेग्रोज होते हैं उनके जो हेयर होते हैं थिक होते हैं, कर्ली होते हैं और सेल्फ स्पायरलेटेड होते हैं, ठीक है। इनका जो डायमीटर होता है हेयर का रिलेटिवली कम होता है। इनके क्रॉस सेक्शन में देखें तो वह फ्लैटन देखने को मिलती है। पिगमेंटेशन पेरिफेरी के ऊपर ज़्यादा होती है, क्यूटिकल ना होने के बराबर होता है और जो अनड्यूलेशन है वो प्रीवैलेंट होती है। किसके अंदर, नेग्रो के अंदर। इसको अपोजिट कर दो तो कोकेजियन और मैंगोलाइट्स बन जाएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे की तरफ। तो ये तो हो गया रेस वाला पॉइंट। अब इसके बाद है रिलीजन, ठीक है। दूसरा, अब जो रिलीजन होता है यानी इंडिया के अंदर या पूरे ओवरऑल एशिया के अंदर जो हिंदू और मुस्लिम वाला ये रिलीजन ज़्यादा कॉमन होता है, ठीक है। तो हिंदू मेल्स और हिंदू फीमेल का क्या फ़र्क होता है?
वाह, हिंदू मेल्स और मोहम्मदन मेल्स का क्या होता है? जो हिंदू मेल्स होते हैं नॉर्मली सर्कमसाइज नहीं होते, लेकिन जो मोहम्मदन मेल्स होती है इनमें सर्कमसीजन होती है, ठीक है। आ, इनका जो पहनने वाला कोई एक मुकद्दसी धागा होता है, सैक्रड थ्रेड लिखा हुआ है यहाँ पर, ओके, सैक्रड थ्रेड है, जबकि यहाँ पर कोई ऐसा सैक्रड थ्रेड नहीं होता, बल्कि मोहम्मदन मेल्स के अंदर जो आपको पता है कि नीज और फुट के लैटरल आस्पेक्ट के ऊपर कॉर्न्स और कैलोसिटीज़ होती है, जिनको आप आ, माथे के ऊपर फोरहेड के ऊपर भी निशान होता है मेहराब का, जो सजदे की वजह से होता है, ठीक हो गया। प्रेयर्स के अंदर जो पोजीशन होती है ना नमाज में, उसकी वजह से थोड़ा सा ना ब्लैक रंग की कैलोसिटीज़ वगैरह क्रिएट हो जाती है on the lateral aspect of knees and the foot, ठीक है। तो मोहम्मदन मेल्स यानी मोहम्मदन मेल्स में सर्कमसीजन होती है, कॉर्न्स और कैलोसिटीज़ होती है, ओके। तो ये तो हो गया मोहम्मदन मेल्स का डिफरेंस, ओके। अब इसके बाद है हिंदू फीमेल्स और मोहम्मदन फीमेल्स। जो हिंदू फीमेल्स होती हैं वो साड़ी पहनती है, लेकिन जो मोहम्मदन फीमेल्स है ट्राउज़र पहनती है। जो हिंदू फीमेल्स हैं यहाँ पे वर्मिलियन मार्क्स होता है इनके हेड के ऊपर, लेकिन यहाँ पे कोई वर्मिलियन मार्क नहीं होता। ये जो इनका जो नोज रिंग होता है वो लेफ्ट एला ऑफ नोज में होता है, लेकिन ये जो मोहम्मदन फीमेल्स होती है इनका सेप्टम में नोज रिंग होता है, ठीक है। इसके बाद जो हेलिक्स होता है, फोर हेलिक्स जो कान का एक पार्ट होता है, उसमें ईयर रिंग्स के लिए रिलेटिवली लेस ओपनिंग होती है, यहाँ पर रिलेटिवली ज़्यादा ओपनिंग होती है। जो हिंदू फीमेल्स हैं इनके जो बॉडी के ऊपर डिफरेंट टैटू मार्क्स होते हैं, लेकिन मोहम्मदन फीमेल्स के अंदर कोई ऐसे टैटू मार्क्स नहीं होते, ओके। तो हमने रेस और रिलीजन वाले पॉइंट्स को कवर कर लिया है। कहते हैं कि सिख भी रिलीजन है, क्रिश्चियन वाला भी है, पर, पर्शियन वाला भी है, ठीक है, ओके, लेकिन वो रिलेटिवली माइनर होते हैं। इसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पॉइंट टू की तरफ। Describe the evidence on which sex is determined on normal cases in doubtful cases, give its medico legal aspect and write a short note on nuclear sexing with special reference to the Barr body and the Davidson body. Okay, तो अब ये सीधा सेक्स डिटर्मिनेशन पे चले गए हैं। पहला पॉइंट क्या हो गया, रेस। दूसरा पॉइंट हो गया रिलीजन। जो रेस होती है वो स्केलेटल डाटा से भी की जाती है, लेकिन उसको आगे नेक्स्ट चैप्टर में डिस्क्राइब किया हुआ है, ठीक है। तो रेस, इसके बाद हम चलते हैं रिलीजन। रिलीजन भी हो गया हिंदू और मुस्लिम वाला, मोहम्मदन वाला। इसके बाद सेक्स की तरफ चलते हैं, ओके, डिटर्मिनेशन ऑफ सेक्स। तो जो सेक्स की डिटर्मिनेशन होती है, तो the evidence of the sex होता है, यानी सेक्स की डिटर्मिनेशन होती है, इसको तीन पॉइंट में डिवाइड कर देते हैं। कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो मोस्ट सर्टेन होती है, कुछ हाईली प्रोबेबल होते हैं और कुछ प्रिज्यूम्टिव होते हैं, ओके, ठीक हो गया। तो हमने इसको इस तरह से पढ़ना है, ओके। तो सेक्स डिटर्मिनेशन, तो पहला है नॉर्मल केसेस के अंदर लिविंग बॉडी के अंदर जो सर्टेन एविडेंस होता है, पूरी श्योरिटी वाला जो एविडेंस होता है सेक्स का, वो ये कहता है कि फीमेल के अंदर ओवरी है या और मेल के अंदर टेस्टीज है, यानी अगर टेस्टीज है तो वो मेल है, अगर ओवरी है तो फीमेल है, ठीक है। तो ये हाईली सर्टेन एविडेंस होता है। इसके बाद है हाईली प्रोबेबल, ठीक है, प्रोबेबिलिटी है यानी शायद वाला फैक्टर आ जाएगा। अब जो प्रोबेबल वाले जो एविडेंस होते हैं इसमें क्या होता है, इसमें सेक्सुअल स्ट्रक्चर्स को पोजेस करना, लाइक डेवलप्ड ब्रेस्ट है, फीमेल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ हेयर है। ये कंप्लीट श्योरिटी प्रोवाइड नहीं करते क्योंकि बाज़ औक़ात मेल्स के अंदर भी ब्रेस्ट डेवलप कर जाती है, जिसको गायनेकोमास्टिया बोलते हैं, लेकिन ये हाईली प्रोबेबल है, यानी ये 90% बता देते हैं। 100% बताने के लिए तो एक ये वाला सर्टेन एविडेंस है, लेकिन जो 90% के लिए है वो हाईली प्रोबेबल होता है। इसमें सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स को, सॉरी सेक्सुअल स्ट्रक्चर को पोजेस करना, लाइक डेवलप्ड ब्रेस्ट है, फीमेल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ हेयर है, अप्रोप्रिएट फिजिकल डेवलपमेंट है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सबकुटेनियस फैट है, ओके, और वजाइना इन द फीमेल, ठीक है। तो ये सब चीज़ें क्या थी, ये फीमेल के लिए थे। दोबारा बता देता हूँ, डेवलप्ड ब्रेस्ट है, फीमेल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ हेयर है, फिजिकल डेवलपमेंट होती है, फीमेल के अंदर स्पेसिफिक जगह के ऊपर सबकुटेनियस फैट डिस्ट्रीब्यूशन होती है, लाइक एब्डोमेन के ऊपर और बटक्स वाले एरिया के ऊपर होती है, और फीमेल में वजाइना होता है। जबकि ब्रेस्ट की एब्सेंस होना या रूडिमेंट्री होना, ठीक है, मेल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ हेयर, वहाँ पे फीमेल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ हेयर था, अप्रोप्रिएट फिजिकल डेवलपमेंट, उनकी भी अप्रोप्रिएट फिजिकल डेवलपमेंट थी, फीमेल के अंदर वजाइना और मेल के अंदर पीनस होता है, तो ये हाईली प्रोबेबल थे। अब इसके बाद जो प्रिज्यूमटिव एविडेंस होते हैं, ठीक है, प्रिज्यूमशिप या जिनको हम स्क्रीनिंग वगैरह कह सकते हो, जिस तरह प्रिज्यूमटिव टेस्ट होता है ब्लड के अंदर बेंजीडीन टेस्ट, तो यहाँ पे भी प्रिज्यूमटिव एविडेंस होते हैं। तो प्रिज्यूमटिव एविडेंस के अंदर क्या होता है, उसकी आउटवर्ड या एक्सटर्नल अपीयरेंस क्या है, ओके, उसका फेस का कॉन्ट्यूर क्या है, फीचर्स क्या क्या है, या प्रेजेंस, हेयर की प्रेजेंस क्या है, या इसकी डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, या शेविंग का कोई एविडेंस तो नहीं है, हेड हेयर की लेंथ क्या है, क्लॉथ्स कपड़े क्या है, उसके फिगर कैसी है, हैबिट्स कैसी है, इंक्लाइनेशन कैसी है, वॉइस कैसी है, ठीक है। अब डाउटफुल केसेस के अंदर जो ट्रू सेक्स होता है वो किन किन चीज़ों से मालूम कर सकते हैं डाउटफुल केसेस के अंदर, ठीक है। ये तो था नॉर्मल केसेस, ये था नॉर्मल केसेस। अब हेडिंग को अच्छे तरीके से देख लेना। तो ये नॉर्मल केसेस था, अब ये डाउटफुल केसेस है। डाउटफुल केसेस के अंदर जो सेक्स होता है वो किन किन मेथड से डिटरमिन किया जाता है, एक्सटर्नल एग्जामिनेशन है, ठीक है, फिर इंटरनल एग्जामिनेशन है, ओके, एक्सटर्नल एग्जामिनेशन है, फिर इंटरनल एग्जामिनेशन है, गोनेडल बायोप्सी है, न्यूक्लियर सेक्सिंग है और स्टडी ऑफ सेक्स क्रोमोसोम होते हैं, ओके, ठीक हो गया। अब इस सवाल के अंदर न्यूक्लियर सेक्सिंग का पूछा गया है, ठीक है, तो न्यूक्लियर सेक्सिंग को कर लेते हैं, ओके। वैसे इन पांच तरीकों से कर सकते हैं, यानी फिजिकल एग्जामिनेशन कर सकते हैं, साइकोलॉजिकल असेसमेंट भी कर सकते हैं, एनाटॉमिकल एग्जामिनेशन भी कर सकते हैं, ओके। साइकोलॉजिकल असेसमेंट के अंदर हम उसके कुछ बिहेवियर को देखते हैं, लाइक वो ट्रांसवेस्टाइट तो नहीं है, ट्रांससेक्सुअल तो नहीं है, या ट्रांसजेंडर तो नहीं है, ठीक है। अब हमारी बारी है न्यूक्लियर सेक्सिंग की, ओके, वरना एज को या जो सेक्स को हम मालूम कर सकते हैं बाई स्केलेटल डाटा, लेकिन उसको नेक्स्ट चैप्टर में डिस्क्राइब किया गया है। तो हम न्यूक्लियर सेक्सिंग को यहाँ से तैयार करते हैं। न्यूक्लियर सेक्सिंग होता क्या है, ओके, ये मेथड होता है, it is a method of sexing cell, यानी सेल को सेक्सिंग करना, यानी कि मेल सेल है या फीमेल सेल है, जो डाउटफुल केसेस के अंदर या डिकम्पोज म्यूटिलेटेड बॉडी के अंदर या स्केलेटल फ्रेगमेंट रिमेन्स वाले केसेस के अंदर सेक्स को डिटरमिन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ओके। तो ये मेथड ऑफ सेक्सिंग सेल है, इन कंडीशन के अंदर किया जाता होता है, ओके। अब होता क्या है कि क्रोमेटिन का मैस होता है जो प्लानो कन्वेक्स होता है, ओके, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के काफ़ी ज़्यादा क्लोज पड़ा हुआ होता है, जिसको बोलते हैं बार बॉडी। बकल स्मीयर के अंदर जो बार बॉडी के परसेंटेज होती है फीमेल के अंदर वो 20 से लेकर 80 होती है, जिसको बोलते हैं क्रोमेटिन पॉजिटिव। और मेल्स के अंदर ना होने के बराबर होती है या जीरो से लेकर फोर परसेंट तक होती है। इसके अलावा फीमेल के अंदर ड्रम स्टिक लाइक प्रोजेक्शन होती है, किसके आ, किसकी होती है? पॉलीमॉर्फ न्यूक्लियस की, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं? Davidson body. Okay, Davidson body क्या होती है? ड्रम स्टिक लाइक प्रोजेक्शन होती है ऑन the polymorph nucleocyte, यानी जो हमारे डब्ल्यू बी सीज होती है। ओके, ये six percent of the cell के ऊपर देखने को मिलती है, जबकि फीमेल के अंदर जो ये वाली बॉडी थी बार बॉडी, वो ट्वेंटी से लेकर एटी और मेल के अंदर जीरो से लेकर फोर, यानी मेल क्रोमेटिन नेगेटिव है और फीमेल क्रोमेटिन पॉजिटिव होती है। ओके, इसके बाद है स्टडी ऑफ सेक्स क्रोमोसोम, ठीक है। तो न्यूक्लियर सेक्सिंग के बाद स्टडी ऑफ सेक्स क्रोमोसोम की तरफ आ गया है। तो स्टडी ऑफ सेक्स क्रोमोसोम के अंदर जो सेक्स क्रोमोसोम होती है, एक्स सेक्स हो सकती है या एक्स वाई हो सकती है। उन सेल के अंदर देखते हैं जो डिवाइडिंग होती है, लाइक ब्लड स्टेन है, कार्टिलेज है, बोन मैरो के सेल्स हैं, टीथ के पल्प है या हेयर है। जो वाई क्रोमोसोम होता है मेल के अंदर, तो वो फ्लोरिसेंस होता है, फ्लोरिसेंट होता है to the specialised stain which is called quinacrine dihydrochloride stain. Okay, जो रूट शीथ होते हैं, रूट शीथ हेयर सेल्स होते हैं, ओके, वो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल इंटरेस्ट के होते हैं क्योंकि वो प्यूट्रीफैक्शन को रेजिस्ट करते हैं। तो असल में जो रूट शीथ होते हैं उसको लिया जाता है फॉर the estimation और डिमॉन्स्ट्रेशन ऑफ बार बॉडी और वाई क्रोमोसोम। ठीक हो गया, यानी बार बॉडी और वाई क्रोमोसोम को देखने के लिए हम रूट शीथ ले सकते हैं, वैसे यहाँ पे बक्कल स्मीयर भी ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन ज़्यादा फेवरेबल होगा रूट शीथ, क्योंकि जो रूट शीथ होते हैं या फिर हेयर होते हैं वो प्यूट्रीफैक्शन को रेजिस्ट करते हैं। मेडिको लीगल एस्पेक्ट क्या है, तो सेक्स डिटर्मिनेशन होती है वो इंपॉर्टेंट होती है फॉर आइडेंटिफिकेशन पर्पस, इनहेरिटेंस वाले केसेस के अंदर, मैरिज वाले, डाइवोर्स है या मिलिट्री सर्विस के लिए लाइबिलिटी है, सेक्सुअल ऑफेंसेस है या ओलंपिक्स गेम में पार्टिसिपेट करना है, तो इन इन कंडीशन के अंदर ये सेक्सुअल डिटर्मिनेशन इंपॉर्टेंट होती है। इसके बाद है write briefly about variation from the normal sex. Okay, normal sex से वेरिएशन क्या होती है। ओके, तो आज की इस वीडियो के अंदर हम तकरीबन यहाँ तक कवर कर लेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। ओके, चैप्टर कितना बड़ा है वैसे, चलो छोटा सा। तो अब हम पढ़ने वाले हैं variation from the normal sex, यानी इंटरसेक्सुअल स्टेट और कॉन्सील्ड सेक्स, इनको पढ़ने वाले हैं। ओके, तो पहला है variation from the normal sex. अब variation from the normal sex क्यों आ सकती है? Due to defective development of single mass of the cell. Okay, अब single mass of the cell जहाँ से दोनों सेक्स के सेक्स ऑर्गन डिराइव्ड होते हैं, यानी जाइगोट के अंदर कोई ना कोई मसला आ गया। अब इसको अब इसको हम आ, कितने में डिवाइड करेगा? दो कैटेगरी में डिवाइड करेगा। ओके, अब बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि इंटरसेक्सुअल स्टेट भी हो सकती है या कॉन्सील्ड सेक्स भी हो सकता है। इंटरसेक्सुअल स्टेट के अंदर एक ही इंडिविजुअल के अंदर मेल और फीमेल स्ट्रक्चर देखने को मिलती है। मेल और फीमेल जेनिटेलिया, चाहे वो एक्सटर्नल है चाहे वो इंटरनल है, सेम इंडिविजुअल में देखने को मिलता है। या फिर एक्सटर्नल जेनिटेलिया की इम्परफेक्ट डिफ्रेंसिएशन होती है, परफेक्ट नहीं हो पाती, सही तरह नहीं हो पाती। लाइक पीनस काफ़ी ज़्यादा स्मॉल है, क्लाइटोरिस को रिजेंबल कर रहा है, या क्लाइटोरिस ज़्यादा इनलार्ज हो गया, पीनस को रिजेंबल कर रहा है। स्क्रोटम बाइफिड हो गया तो वो लेबिया मजूरा को रिजेंबल कर रही है। ओके, या फिर लेबिया मजूरा फ्यूज्ड हो गया है तो वो स्क्रोटम को रिजेंबल कर रहे हैं। ये होती है इम्परफेक्ट डिफरेंशिएशन, जिसको हम कॉन्सील्ड सेक्स के अंदर लिख लेते हैं। तो इंटरसेक्सुअल स्टेट को पढ़ लेते हैं। इंटरसेक्सुअल स्टेट ऐसी कंडीशन होती है जिसमें मेल और फीमेल कैरेक्टरिस्टिक्स लाइक गोनेड्स है, फिजिकल फॉर्म है, सेक्सुअल बिहेवियर है, सब चीज़ें एक ही इंडिविजुअल के अंदर एग्जिस्ट करती है। हाँ, इनकी प्रोपोर्शन डिफरेंट होती है। अब इसको मजीद चार में डिवाइड कर देते हैं। पहला है गोनेडल एजेनेसिस, दूसरा गोनेडल डिसजेनेसिस, तीसरा ट्रू हर्माफ्रोडाइटिज्म, चौथा सूडो हर्माफ्रोडाइटिज्म। पहला है गोनेडल एजेनेसिस। गोनेडल एजेनेसिस के अंदर जो सेक्सुअल ऑर्गन होते हैं लाइक टेस्टिस और ओवरीज होते हैं वो डेवलप ही नहीं करते। अब इस और एबनॉर्मेलिटी को हम आसानी से डिटेक्ट कर सकते हैं फीटल लाइफ के अंदर, और ये जो केसेस होते हैं क्रोमेटिन नेगेटिव होते हैं, ठीक है। यानी जो सेक्सुअल ऑर्गन्स अगर टेस्टिस या ओवरी कभी डेवलप ही ना करे तो ये क्रोमेटिन नेगेटिव वाला केस आ जाता है, जिसको बोलते हैं गोनेडल एजेनेसिस। गोनेडल डिसजेनेसिस के अंदर एक्सटर्नल जेनिटेलिया तो मौजूद होते हैं, लेकिन टेस्टिस और ओवरीज प्यूबर्टी के ऊपर पूरी तरह डेवलप नहीं कर पाते। अब इसकी भी दो इंपॉर्टेंट एग्जांपल होती है। पहला है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम मेल के अंदर, जिसको बोलते हैं मेल हाइपोगोनेडिज्म, और फीमेल हाइपोगोनेडिज्म की वजह होती है टर्नर सिंड्रोम। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम के अंदर जो बॉय होता है वो इनिशियली तो ग्रो करता है, डेवलप करता है, लेकिन उसकी प्यूबर्टी डिलेड होती है। अगर एग्जामिनेशन करें तो एग्जामिनेशन में इसके जो टेस्टिकल्स होती है, टेस्टिस होती है, काफ़ी स्मॉल होती है, फर्म कंसिस्टेंसी होती है, गाइनेकोमास्टिया होता है, यूनोकॉइडिज्म की फीचर्स आना शुरू हो जाती है, ठीक है, लाइक लॉन्ग आर्म है, लेग्स है, ओके, स्कैंटी प्यूबिक और एक्सिलरी हेयर है। अब इसका मतलब क्या है यूनोकाइडिज्म का? इसका मतलब है कि टेस्टिस है ही नहीं या किसी कोई काम ही नहीं कर पा रहे, क्योंकि आपको पता है कि जो टेस्टोस्टेरोन है इसने एपिफाइसिस को जल्दी से बंद करवा देना है, क्लोज करवा देना है, एपिफाइसिस और डायफिसिस की क्लोजर करवा देनी है। लेकिन अगर टेस्टोस्टेरोन नहीं होगा तो एपिफाइसिस और डायफिसिस की क्लोजर नहीं हो पाएगी। लॉन्ग आर्म्स हो गए, लेग्स होगी, स्कैंटी प्यूबिक और एक्सिलरी हेयर हो गए, पुअर और नो बियर्ड ग्रोथ होगी, ओके। अगर न्यूक्लियर सेक्सिंग करें तो न्यूक्लियर सेक्सिंग में पता चलता है कि ये क्रोमेटिन पॉजिटिव है, यानी इनके अंदर भी बार बॉडी देखने को मिलती है लाइक फीमेल है, और इनका जो क्रोमोसोमल पैटर्न होता है वो एक्स एक्स वाई वाला होता है, ओके। नेचुरली स्टीराइल होते हैं और ये प्रोक्रिएट नहीं कर सकते, ठीक है। इसके बाद है टर्नर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम में तीन प्रिंसिपल फीचर्स होते हैं, लाइक सेक्सुअल इन्फेंटाइलिज्म, यानी जो सेक्सुअल ऑर्गन है वो इन्फेंट लाइक होती है, शॉर्ट स्ट्रेचर होता है, कॉन्जेनिटल अनॉमलीज होती है, वेबिंग ऑफ नेक है, क्यूबिटस वेल्गस है, क्यूबिटस वेल्गस ये जो एंगल होता है कैरिंग एंगल वाला, ठीक है, ओके। इसके बाद है कोआर्क्शन ऑफ आयोटा है, रेड ग्रीन कलर ब्लाइंडनेस है। रेड ग्रीन कलर ब्लाइंडनेस याद करो कि इथेम्ब्यूटल की वजह से भी होती है, ठीक है। रीनल एबनॉर्मेलिटीज है और ऑस्टियोपोरोसिस होती है। सेक्सुअल इन्फेंटाइलिज्म के अंदर प्राइमरी एमेनोरिया होगा, यानी इन्फेंट लाइक कंडीशन आना शुरू हो जाती है, स्टेरिलिटी है, ब्रेस्ट की डेवलपमेंट नहीं हो पाती, वाइड स्पेस निप्पल होती है, हाइपोप्लास्टिक एरियोला होता है। आप इन चीज़ों को थोड़ा बहुत पैथोलॉजी को इसे भी कर सकते हो या यहाँ से स्किप कर देना। इसके बाद है ट्रू हर्माफ्रोडाइटिज्म। इससे पहले हमने गोनेडल एजेनेसिस और गोनेडल डिसजेनेसिस को पढ़ लिया था, तो अब हम पढ़ने वाले हैं ट्रू हर्माफ्रोडाइटिज्म। अब ये रेयर कंडीशन होती है जिसको हम डबल सेक्स भी बोलते हैं। इसके अंदर जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया होती है, ना हम उसको टेस्टिस कह सकते हैं ना इसको ओवरी कह सकते हैं, ठीक है, ओके। जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया होते हैं वो दोनों सेक्स के होते हैं, ओके, दोनों सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक से बिलोंग करते हैं। जो इंटरनल जेनिटेलिया होती है, सॉरी जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया होती है वो मेल में पिनस और फीमेल में क्लाइटोरिस होती है, वुल्वा होता है, ठीक है। तो जो इंटरनल जेनिटेलिया होते हैं या तो दोनों ओवरी भी हो सकते हैं, टेस्टिस भी हो सकते हैं या ओवो टेस्टिस भी हो सकते हैं, यानी मिक्स कॉम्बिनेशन होता है। जो न्यूक्लियर सेक्स होता है वो नॉर्मली या यूजुअली फीमेल होता है, लेकिन ये मेल भी हो सकते हैं। हाइपोस्पीडिया देखने को मिल सकता है, क्रिप्टोर्काइडिज्म देखने को मिल सकता है और इंग्वाइनल हर्निया भी हो सकता है। इसके बाद है सूडो हर्माफ्रोडाइटिज्म। सूडो हर्माफ्रोडाइटिज्म के अंदर जो क्लियर कट डिफ्रेंसिएशन होती है एक्सटर्नल जेनिटेलिया की, वो नहीं होती, ठीक है। जिस तरह ऊपर में भी एक्सटर्नल जेनिटेलिया को डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते थे, ठीक है, लेकिन इंटरनल जेनिटेलिया किसी एक ही सेक्स ऑर्गन के होते हैं। ऊपर वाले में इंटरनल जेनिटेलिया या तो एक टेस्टिस या एक ओवरी या ओवो टेस्टिस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो इंटरनल जेनिटेलिया है वो एक पार्टिकुलर जेंडर का ही होगा, या तो ओवरी होगा या टेस्टिस होगा, दोनों एट अ टाइम एग्जिस्ट नहीं करेंगे। अब इनको मेल भी कह सकते हैं या फीमेल भी कह सकते हैं on the basis of their presence of internal genitalia, ठीक है। अगर टेस्टिस होगा तो न्यूक्लियर सेक्स एक्स वाई आएगा, अगर ओवरी है तो न्यूक्लियर सेक्स एक्स एक्स आएगा। ये इंडिपेंडेंट होगा कि एक्सटर्नल जेनिटेलिया क्या है, ठीक है। अब मेडिको लीगल कॉम्प्लिकेशन वगैरह क्रिएट हो सकती है, लाइक मैरिज के इशू में, इनहेरिटेंस वाले के इश्यूज के अंदर या सिविल राइट से रिलेटेड। इसके बाद है कॉन्सील्ड सेक्स होती है। अब ऐसा होता है कि जो मेल है वो अपने सेक्स को छुपा लेता है by the change of dress और अदर मेथड्स, यानी वो अपने जेंडर को लोगों के सामने शो करने से घबराते हैं, ठीक हो गया। लेकिन जो इस केस में जो जेंडर होता है या सेक्सुअल डिटर्मिनेशन होती है वो फिजिकल एग्जामिनेशन से अच्छे तरीके से हो सकती है, ओके। फिजिकल एग्जामिनेशन से आराम से सेक्स डिटर्मिनेशन हो सकती है। अब फिजिकल एग्जामिनेशन में क्या क्या चीज़ें आ सकती है कि मेल्स की क्या प्रॉपर्टीज़ होती है, फीमेल्स की क्या प्रॉपर्टी होती है। लाइक मेल्स मस्कुलर और स्ट्रॉन्ग होता है, उसकी हाइट बड़ी होती है, उसका वेट ज़्यादा होता है, स्काल्प हेयर शॉर्ट और कोर्स होते हैं, आईब्रोज कोर्स और थिक होती है, वॉइस होर्स हो जाती है प्यूबर्टी के बाद, मूछें होती है, बियर्ड होती है, हेयर ऑन पिना होता है, बॉडी हेयर चेस्ट के ऊपर, एब्डोमेन के ऊपर, लिम्स के ऊपर ग्रो करते हैं, प्यूबिक हेयर थिकर कोर्स होते हैं, ब्रेस्ट रूडिमेंट्री होता है, थायराइड कार्टिलेज का एंगल 90 से कम होता है, ब्रॉडर शोल्डर ब्रॉडर होते हैं, चेस्ट के डायमेंशन ज़्यादा होता है, वेस्ट वेल डिफाइंड नहीं होती है, फ्लैट होता है, gluteal region antero posterior flat होता है, थाई सिलेंड्रिकल होती है, रिस्ट और एंकल कोर्स और रफ होते हैं, एक्सटर्नल जेनिटेलिया स्क्रोटम, टेस्टिस और पीनस होता है, ठीक हो गया। इंटरनल जेनिटेलिया में वैस डिफरेंस प्रोस्टेट वाला। तो ये सारे फिजिकल एग्जामिनेशन आपको मैंने बता दी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे आगे कंटिन्यू करेंगे, हम तकरीबन एज की एस्टिमेशन पढ़ लेंगे फ्रॉम the bones, okay, ठीक है। बाकी कुछ चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है, तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना।